स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में। तो जैसा कि हमने आपको पिछले वीडियो में एंट्रेंस कॉर्नर सॉल्व करवाया था, ठीक है। अगर आपने एंट्रेंस कॉर्नर और बेसिक इंट्रो का वीडियो नहीं देखा है तो पहले डिस्क्रिप्शन में जाकर के लिंक मैंने दे रखा है, वहाँ से आप पहले दोनों का वीडियो देखिए, ठीक है। आप दो बेसिक इंट्रो के वीडियो है और एंट्रेंस कॉर्नर का वीडियो है। और इस वीडियो में हम practice exercise सॉल्व करने वाले हैं फर्स्ट चैप्टर का, नंबर एंड Numeric System का। आपको मैंने बुक बताया ही था, अरिहंत की बुक से सॉल्व कर रहे हैं। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो practice exercise करते हैं स्टार्ट। तो practice exercise number and Numeric System का। तो फर्स्ट क्वेश्चन, जैसे मैंने एंट्रेंस कॉर्नर का जो वीडियो बुक का जो पीडीएफ था मैंने आपको बना करके Telegram Channel पे अपलोड किया था, सेम मैं practice exercise का भी अपलोड कर दूंगा। तो आप वहां से, जिन बच्चों के पास बुक नहीं है वो वहां से क्वेश्चन को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड करके वहाँ से आप क्वेश्चंस को देख सकते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, twelve thousands plus thirteen hundreds plus two tens is equal to. तो देखो कुछ नहीं करना है, थाउजेंड वाला है तो थाउजेंड से स्टार्ट करेंगे, थाउजेंड के दो होंगे, थाउजेंड टेन थाउजेंड, ठीक है। और हंड्रेड, चलो एक मिनट इसको दोबारा से करते हैं। जैसे इसमें क्या लिखा है ट्वेल्व थाउजेंड, तो ट्वेल्व थाउजेंड पहले लिख दो आप, सिंपल तरीके से करते हैं। ट्वेल्व थाउजेंड प्लस, फिर क्या लिखा है थर्टीन हंड्रेड, थर्टीन हंड्रेड प्लस, फिर क्या लिखा है टू टेंस, तो टू टेंस मीन्स कि ट्वेंटी हो जाएगा, ठीक है। तो इसको ऐड कर दो, तो twelve thirteen thousand three hundred twenty, one three three two zero इसका आंसर होगा, ठीक है। रुपीज़ में नहीं है, सिंपल है। Twelve thousands plus thirteen hundred plus two tens, तो देखो इसका प्लेस वैल्यू सिंपल है। ट्वेल्व थाउजेंड को हम कैसे लिखते हैं, नॉर्मली ऐसे लिखते थे, थर्टीन हंड्रेड को ऐसे लिखते हैं, प्लस टू टेंस लिखा था, टेंस कैसा था, वंस टेंस, तो टू टेंस है तो ये वंस तो है नहीं, तो ये ट्वेंटी हो जाएगा। इसको तीनों को ऐड कर दिया, तीनों का सम करा था, इसका आंसर ये हो जाएगा। कोई दिक्कत? चलो अगले क्वेश्चन पे आते हैं, सेकंड वाला क्या है, the difference between the greatest number of four digit and smallest number of five digit is. बहुत सिंपल है, कुछ नहीं करना है। इसका जो है मैंने ये वाला क्वेश्चन आपको एंट्रेंस कॉर्नर में करवाया था, इस टाइप के क्वेश्चन बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। Difference between the greatest number of four digit, greatest number of four digit यहाँ लिख दो वन टू थ्री फोर, ठीक है। And smallest number of five digit, एक दो तीन चार, इसका डिफरेंस निकालना है, तो बड़े वाले में से छोटे वाले को माइनस करते हैं हमेशा, तो नॉर्मल इसका आंसर वन ही होगा, ठीक है। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, अगर आपने जो है एंट्रेंस कॉर्नर सॉल्व किया होगा तो आपको ये क्वेश्चन पता होगा। थर्ड क्वेश्चन देखो, The place value of five in this question, एक नंबर दे रखा है six four five three two nine eight one. इसमें कह रहा है कि the place value of five, five का प्लेस वैल्यू देखो क्या है, one tens hundred thousand ten thousand lakh. तो फाइव देखो ना, एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच जीरो लगा दिया हमने पीछे। तो इसमें जो हमारा ऑप्शन दे रखा है वो ऐसे नहीं है, नंबर्स में नहीं है, ठीक है। इसमें लिखा हुआ है five thousand, fifty thousand, fifty lakh, five lakh, तो क्या आएगा फाइव लाख। इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा सी, फाइव लाख। कोई डाउट? बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, फटाफट आज सॉल्व करेंगे। फोर्थ क्वेश्चन देखो, ninety thousand and ninety nine may be written in digit as. बहुत सिंपल है, क्या कह रहा है, ninety thousand, ninety thousand ninety nine may be written as. तो देखो थाउजेंड की बात है तो दो तो थाउजेंड के लिए हमने लगा दिया और हंड्रेड के लिए तीनों है, वन टेंस हंड्रेड। देखो कितना लिखना है हमें, नाइन्टी थाउजेंड, तो नाइन ज़ीरो यहाँ लगा दो, ninety thousand and ninety nine, तो नाइन्टी नाइन तो डायरेक्ट यहीं पर जाएगा। इसको कैसे लिखेंगे, nine double zero double nine, तो ये हो गया नाइन्टी थाउजेंड नाइन्टी नाइन। बहुत ईजी तरीका है, इस तरीके से करोगे बहुत सिंपल है, ठीक है। अब अगला फिफ्थ वाला क्वेश्चन करते हैं। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो तो आप जो है बेझिझक पूछ सकते हैं, ठीक है। कोई भी दिक्कत हो आप पूछिए, बताइए कि कहाँ प्रॉब्लम आ रही है, कहाँ दिक्कत आ रही है। एंट्रेंस कॉर्नर के क्वेश्चंस को एक एक क्वेश्चन को सॉल्व करिए और उसमें जो मैंने होमवर्क प्रॉब्लम दिया था अगर उसमें कोई दिक्कत है तो मुझे बताइए, ठीक है। कोई ऐसी बात नहीं है, आप मुझे होमवर्क प्रॉब्लम को बताइए, मैं उसको सॉल्व करके बताऊंगा अगर नहीं समझ में आता है तो। और ये क्वेश्चन बहुत ईजी लगेंगे अगर आप पहले दोनों बेसिक इंट्रो के वीडियो देख लेंगे और एंट्रेंस कॉर्नर कर लेंगे तो ये क्वेश्चन जो है बहुत ईजी लगेगा। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसमें टाइम नहीं लगाएंगे, फटाफट फटाफट करते जाएंगे सॉल्व इसे। कहाँ तक हो चुका था, फिफ्थ, फोर्थ तक हो चुका था, फिफ्थ देखते हैं। The difference between the largest and the smallest number of three digit is, the difference between the largest and smallest three digit number is, simple है, नाइन में से ज़ीरो गया नाइन, नाइन में से ज़ीरो गया नाइन, नाइन में से वन गया एट, तो कितना आएगा difference between three digit largest number, ये थ्री डिजिट का लार्जेस्ट नंबर है, लार्जेस्ट थ्री डिजिट नंबर, और ये कैसा नंबर है, स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर। तो इसका डिफरेंस हमने निकाल दिया। डिफरेंस का मतलब क्या होता है, उन दोनों के बीच का अंतर, तो इतना है एट नाइन्टी नाइन आ जाएगा, ठीक है। थर्ड ऑप्शन है इसका। तो फिफ्थ हो गया, सिक्स्थ पे चलते हैं।
देखिए सिक्स क्वेश्चन, ये पूरा एक्सरसाइज ही ईजी है, चैप्टर ही बहुत ईजी है। इन नंबर 36490, एक नंबर दे रखा है 36490, when the digit 6 and 9 are interchange. अब क्या कह रहे हैं, 6 और 9 डिजिट को जब इंटरचेंज करते हैं, ठीक है, 6 और 9 को जब इंटरचेंज करते हैं, then the difference between the original and new number is. तो हमें बता रहे हैं, हमसे कह रहे हैं कि बताओ ओरिजिनल और न्यू नंबर के बीच का डिफरेंस क्या होगा। तो पहले नंबर को इंटरचेंज कर दो तो क्या हो जाएगा, 39460, ये बड़ा है, ओरिजिनल नंबर क्या था 36490। कुछ नहीं करना है, बहुत इजी है। देखो क्या कह रहा है सिक्स क्वेश्चन में, एक हमें नंबर दे रखा है, ठीक है, और कह रहा है कि 6 और 9 अगर इनके पोजीशन को हम इंटरचेंज कर दें, इसके जगह पे 6 के जगह पे 9 वाले को लिख दें और 9 वाले की जगह पे 6 को लिख दें। तो देखो मैंने इसको इंटरचेंज कर दिया, 9 के जगह पे, अ, 6 कर दिया, 6 के जगह पे 9 कर दिया, ठीक है। अब और न्यू नंबर तो ये है, ये कैसा नंबर है, न्यू नंबर है, और ये ओरिजिनल नंबर है, ठीक है। तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस क्या होगा, इसमें से इसको माइनस कर देंगे, ठीक है। इसको कर लेना, बहुत ईजी क्वेश्चन है, इसको माइनस करके बता देना। होमवर्क, होमवर्क में यहाँ पे तुम्हें करना है सिक्स्थ वाला क्वेश्चन। और आगे बढ़ते हैं, सेवन्थ क्वेश्चन देखते हैं। Find the sum of the face values of 9 and 6 in. अब देखो मैंने पिछले वीडियो में ही बताया था, पिछले वीडियो में भी बताया था, पिछले से पिछले वीडियो में भी बताया था कि find the sum of the face values of 9 and 6 in. Face values का सम क्या होगा, पहले तो फेस वैल्यू क्या होगा, फेस वैल्यू तो नंबर इटसेल्फ, कि जो नंबर होता है, जैसे मैंने कोई भी लिख दिया 1 2 4 5 6, तो इस 5 का फेस वैल्यू क्या होगा, 5 ही होगा ऑब्वियसली। ये 5 किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, 5 को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो हमें एक नंबर दे रखा है, तो ये भी, ये ऐसा क्वेश्चन जब भी आए तो कंफ्यूज नहीं होना है। 907364, तो किस किस का, 9 और 6 का फेस वैल्यू। तो इसमें फेस वैल्यू में कोई मैटर नहीं करता कि वो किस पोजीशन पे है, ठीक है। फेस वैल्यू में कुछ मैटर नहीं करता। इसका 9 का फेस वैल्यू क्या होगा, 9 ही होगा, और 6 का फेस वैल्यू क्या होगा, 6 ही होगा। तो इसका फेस वैल्यू का सम क्या हो जाएगा, 9 प्लस 6 15, ठीक है। फेस वैल्यू में प्लेस इंडिपेंड, फेस वैल्यू जो होता है वो प्लेस इंडिपेंडेंट होता है, ठीक है। उस, उसमें हमें प्लेस से कोई मतलब नहीं होता कि वो कौन से प्लेस पे है, कहाँ पे है, कितने आगे है, कितने पीछे है, कोई मतलब नहीं है, वो प्लेस वैल्यू में करते हैं। फेस वैल्यू में नंबर इटसेल्फ होता है, ठीक है। एट्थ क्वेश्चन देखो, एट्थ क्वेश्चन यहाँ तक समझ में आ गया होगा आई होप। और अगर कोई डाउट है तो ये तो बहुत ईजी ईजी क्वेश्चन है, अगर फिर भी नहीं समझ में आता, कोई दिक्कत आ रही है तो वो पूछ सकते हो आप, ठीक है, ऐसी बात नहीं है। कोई भी डाउट हो आप पूछिए, बेझिझक पूछिए। क्वेश्चन नंबर 8, क्या कह रहा है, find the smallest number by which adding और subtracting two और form an even number will be an odd number. अब देखो क्या कह रहा है, find the smallest number which by adding और subtracting two form an even number will be an odd number. अब देखो क्या कह रहे हैं कि ऐसा कौन सा नंबर है, ऐसा कौन सा नंबर है जिसको हम या तो ऐड करें या सब्ट्रैक्ट करें, तो अगर इवन नंबर होगा तो वो ऑड हो जाएगा, और सब इवन होगा तब भी ऑड हो जाएगा, ऑड होगा तब भी इवन हो जाएगा, ठीक है। तो देखो अगर टू है, टू में मैं एक ऐड करूँगा थ्री हो गया, इवन है ऐड किया ऑड हो गया, टू है इसमें से वन सब्ट्रैक्ट किया तो क्या हो गया, ऑड हो गया। तो मतलब इवन में अगर मैं वन को ऐड करता हूँ या सब्ट्रैक्ट करता हूँ तब भी इवन में अगर हमने प्लस वन किया तब भी ऑड हो गया, इवन में माइनस वन किया तब भी ऑड, ऑड हो गया। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, वन होगा, ठीक है। बहुत सिंपल है, find the smallest number by which by adding और सब्ट्रैक्टिंग टू और form an even number will be an odd number, ठीक है। बहुत ईजी क्वेश्चन है। अगला वाला देखते हैं, नाइन्थ वाले क्वेश्चन बहुत ईजी है। ये वाले मैंने प्रैक्टिस, सॉरी Entrance Corner में करवाए थे और होमवर्क के लिए भी दिया था। Using digits one zero five and seven greatest four digit number formed is. अच्छा, इन डिजिट्स का यूज़ करके सबसे बड़े से बड़ा नंबर हम क्या बना सकते हैं, देखो सेवन फाइव वन ज़ीरो, ये सबसे बड़ा नंबर बन सकता है, सेवन फाइव वन ज़ीरो, इसका ऑप्शन डी होगा, ठीक है। टेंथ वाला देखते हैं, the smallest four digit even number formed by the digits zero one two three, zero one two three, इन नंबर से the smallest four digit even number. अच्छा, इससे सबसे छोटा से छोटा इवन नंबर कितना बना सकते हैं, तो देखो वन ज़ीरो वन ज़ीरो, अगर मैं टू थ्री लिखूंगा तो, तो ऑड नंबर बन जाएगा, तो क्या करना पड़ेगा, थ्री टू करना पड़ेगा। कोई डाउट? देखो चार डिजिट थे हमारे पास, ज़ीरो का प्लेस तो फिक्स है क्योंकि सबसे छोटा नंबर बनाया तो वो सेकंड डिजिट सेकंड पोजीशन पे आएगा, वन यहाँ आ जाएगा। अगर मैं यहाँ टू थ्री लिखता हूँ तो वो ऑड नंबर बन गया, इवन नंबर करना है तो क्या करेंगे, थ्री टू। कोई डाउट? तो ये हो जाएगा वन ज़ीरो थ्री टू। तो स्मॉलेस्ट फोर डिजिट, इन चार डिजिट से स्मॉलेस्ट फोर डिजिट का इवन नंबर क्या बनेगा, ये बनेगा। कोई दिक्कत? I hope कि ये समझ में आ चुका होगा। हम आ, मुझे लगता है मैं थोड़ा तेज़ पढ़ा रहा हूँ, कोई बात नहीं, ये ज़्यादा तेज़ भी नहीं है, बहुत स्लो ही है, क्योंकि इसमें बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चंस है, बहुत ईजी क्वेश्चंस है, तो इसको तो हम थोड़ा फास्ट करना है, हमें फास्ट करना ही चाहिए। अगर इसको फास्ट करोगे तो एग्जाम में भी फास्ट करने की हैबिट होगी। बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, कोई डाउट हो तो पूछ लेना, ठीक है। आगे चलते हैं, टेन, टेन तक हो गया है, इलेवंथ वाला देखते हैं।
इलेवेंथ क्वेश्चन देखो क्या है, the sum of greatest and smallest number of four digit is, बहुत सिंपल है, sum the sum of greatest and smallest number of four digit, sum पूछ रहा है, ठीक है। इलेवेंथ क्वेश्चन है ना, sum of greatest and smallest number of four digit, greatest four digit, greatest four digit number, smallest four digit number, इसका सम कर दो, nine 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 one ten, ten thousand nine hundred ninety nine. Any doubt? बहुत सिंपल है। ट्वेल्थ वाला देखते हैं, बहुत छोटा एक्सरसाइज है, सिर्फ सेवनटीन क्वेश्चन है। Find the difference between largest and smallest number of which are formed from the digit. अब देखो क्या दे रखा है, डिजिट हमें गिवन है zero two five six eight. अब इससे कह रहा है कि एक हमें लार्जेस्ट नंबर बनाना है और एक स्मॉलेस्ट नंबर बनाना है, जो आएगा उसका डिफरेंस बताना है। बहुत ईजी है, एक आप लार्जेस्ट नंबर बना लेना, एक स्मॉलेस्ट नंबर बना लेना और उसका डिफरेंस बता देना। एनी डाउट? ठीक है, अब देखो ट्वेल्थ तक हो गया, थर्टींथ वाला देखते हैं। The smallest odd number by using the digits, same question है, सेम क्वेश्चन हमने टेंथ वाला किया था, सेम थर्टींथ क्वेश्चन भी सेम है, उसमें हमने इवन नंबर देखा था, इसमें हम ऑड नंबर बनाना है, तो इसको भी होमवर्क में करके लेके आओगे, ट्वेल्व एंड थर्टीन, ठीक है, होमवर्क प्रॉब्लम है। How many prime numbers are there between eighty to hundred, eighty और हंड्रेड के बीच में कितने प्राइम नंबर्स होते हैं ये बताना है। बहुत ही सिंपल है, ये मैंने बेसिक पार्ट में होमवर्क भी दिया था प्राइम नंबर्स का, फिर उसके बाद Entrance Corner में एक क्वेश्चन आया था नाइन्टी और हंड्रेड के बीच में कितने प्राइम नंबर होते हैं, और इसमें भी क्वेश्चन आ गया कि एट्टी टू हंड्रेड में कितने प्राइम नंबर्स होते हैं। अगर आपने उसे किया है तो आप ईजिली कर सकते हैं, ठीक है। ये भी आपका होमवर्क प्रॉब्लम है, और कोई दिक्कत हो तो आप पूछ सकते हो, ऐसी बात नहीं है। फोर्टीन क्वेश्चन भी होमवर्क प्रॉब्लम है, बहुत ही छोटा एक्सरसाइज है, फटाफट कंप्लीट कर लेंगे इसे, ठीक है। फिफ्टींथ क्या है, the number which when multiplied by thirteen is increased by increased by one eighty is. अब देखो क्या कह रहा है फिफ्टीन, क्या कह रहा है, द नंबर, एक ऐसा number which when multiplied by thirteen, जिसको हम थर्टीन से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो जो नंबर है वो एक सौ अस्सी बढ़ जाता है, ठीक है। तो देखो, तो इसको हम दो तरीके से कर सकते हैं। चलो मैं एक, एक ही तरीका, सिंपल तरीका बता देता हूँ। जैसे कि इसमें ऑप्शन दो, जो दिया होता है उसको एक काम करो, उसको थर्टीन से मल्टीप्लाई करो, ठीक है, और देखो कि जो पहले जो नंबर था, जैसे मान लो कोई नंबर था, यहाँ नीचे हमने कुछ भी लिया है, फाइव है, फाइव को थर्टीन से मल्टीप्लाई करो, जितना आंसर आ रहा है थर्टीन फाइव से कितना आ रहा है सिक्सटी फाइव, और पहले कितना था फाइव, इसका डिफरेंस देखो सिक्सटी है, एक सौ अस्सी तो बढ़ा नहीं है। तो ऐसे इसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं, जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आता है तो आप ऑप्शन के बेस पे करेंगे। तो फिफ्टीन को थर्टीन से मल्टीप्लाई करो, ठीक है। तो मल्टीप्लाई करते हैं, fifteen into thirteen, five three fifteen का फाइव क्या लग गया one, three to three one three, one four five का फाइव, वन का one, five five four nine, one ninety five. तो देखो वन नाइन्टी फाइव फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करके आया और पहले क्या था फिफ्टीन था, इसको माइनस करके देखते हैं तो देखो वन एट्टी ज़्यादा था ना, तो इसका डायरेक्टली इसका आंसर हमें पता चलेगा कि फर्स्ट ऑप्शन है। तो कैसे हम पता लगाएंगे, कुछ नहीं है, पहले क्वेश्चन को देखो, बहुत सिंपल है। क्या कह रहा है, the number, एक ऐसा नंबर बताओ कि जिसको थर्टीन से अगर हम मल्टीप्लाई कर दें तो वो एक सौ अस्सी ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। तो हमें कुछ नहीं करना है, ज़्यादा दिमाग लगाना ही नहीं है इस टाइप के क्वेश्चंस में। तो हमें ऑप्शन देखने हैं, तो मैंने देखो पहले सेकंड ऑप्शन लिया था फाइव, पाँच को फाइव को मैंने थर्टीन से मल्टीप्लाई किया सिक्सटी फाइव आया। तो अब पिछले नंबर के साथ कंपेरिजन किया तो सिर्फ सिक्स साठ ही ज़्यादा था, तो एक सौ अस्सी ज़्यादा होने चाहिए थे। फिर मैंने क्या किया कि फिफ्टीन से इसको मल्टीप्लाई किया थर्टीन को तो वन नाइन्टी फाइव आया, फिर इसको माइनस करके देखा तो एक सौ अस्सी। तो ये कौन सा नंबर था, फिफ्टीन था। फिफ्टीन में जब हमने थर्टीन से ज़्यादा मल्टीप्लाई किया तो वो वन एट्टी ज़्यादा हो गया, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा फिफ्टीन, इसका आंसर होगा फर्स्ट फिफ्टीन। एनी डाउट? अगर फिर भी कोई डाउट हो तो पूछ सकते हो, ठीक है। अगला देखते हैं सिक्सटीन और सेवनटीन, दो क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है, फटाफट करते हैं। और सेल्फ प्रैक्टिस के क्वेश्चंस खुद से करोगे, अगर मुझे बताना हो तो बता देना, मैं सेल्फ प्रैक्टिस के ही बना दूंगा, लेकिन मैं डिमांड पे ही बनाऊंगा, अगर बच्चे बोलेंगे बनाने के लिए सेल्फ प्रैक्टिस के वीडियो तभी, ठीक है, अदरवाइज मैं नहीं बनाऊंगा। सिक्सटीन देखते हैं, the smallest number of four digit is, four digit का स्मॉलेस्ट नंबर क्या होता है, ये भी क्या बताने की चीज़ है, बताओ, इससे छोटा कोई फोर डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर होगा? नहीं होगा। लास्ट क्वेश्चन है, sum of all prime number between one and ten is, एक से लेके दस तक के जितने भी प्राइम नंबर है सबका सम करना है। देखो बहुत सिंपल है, two plus three plus five plus seven. अब बताओ टू थ्री फोर प्राइम तो होता नहीं है इसलिए मैंने लिखा नहीं, फाइव सिक्स प्राइम होता नहीं है इसलिए मैंने लिखा नहीं, सेवन है, एट प्राइम होता नहीं है, नाइन होता नहीं है, टेन होता नहीं है। तो कौन कौन से आएंगे, इतने ही आएंगे। इसको ऐड कर दो, सम कर दो, three two five five ten seven seventeen. तो एक से दस तक के प्राइम नंबर का सम कितना होगा, इतना होगा। कोई डाउट? तो इसी के साथ आज ये बहुत ही छोटा वीडियो था, तो बहुत अच्छे से पढ़ना इसको, ठीक है। आगे हम इसी क्रम में वीडियो बनाते रहेंगे, फिर अब हम सेकंड चैप्टर का वीडियो लेके आएंगे जल्दी ही। तो बने रहिए चैनल पे और वीडियो को देखिए और समझिए, पढ़िए, ठीक है। बहुत सिंपल सिंपल है। तो अब practice exercise में फिफ्टीन क्वेश्चन है, पंद्रह क्वेश्चन है, तो वो आपको खुद करना है। मैं आपको practice exercise भी इसके साथ ही पीडीएफ में दे दूंगा, ठीक है।
जो इसका पीडीएफ होगा एंट्रेंस practice exercise का, practice exercise के साथ ही आपका सेल्फ प्रैक्टिस का भी पीडीएफ उसमें इंक्लूडेड होगा। तो इसको आपको खुद से करना है सॉल्व, और फिर कोई दिक्कत है तो मुझसे पूछ लेना है। अगर इसकी वीडियो आपको चाहिए होगी तो मुझे बता देना, ठीक है। ऑन डिमांड ही इसकी वीडियो मैं बनाऊंगा, अदरवाइज़ नहीं। ये बहुत ईजी होते हैं, सेल्फ प्रैक्टिस खुद से प्रैक्टिस करने के लिए होता है। फिर हम सेकंड चैप्टर पढ़ेंगे, four fundamental operations on whole number. बहुत ही सिंपल है होल नंबर का, इसमें सबसे मेन जो है टेस्ट ऑफ डिविजिबिलिटी, कोई नहीं इस चैप्टर के उसमें देखेंगे अभी, तो इसको करते हैं, इस वीडियो को करते हैं ख़त्म। और आज के लिए इतना ही। practice exercise को अच्छे से प्रिपेयर कर लो और जितने भी क्वेश्चंस दे रखे हैं सबको कर लो, ठीक है। ओके, थैंक यू।